हलो दोस्तों, दोस्तों क्या आपको पता है कि आज की टाइम में डिजिटर डेटा का बैक अप आप सब के लिए कितना जोड़ी है चाहे वो आपकी इमेज फाइल हो, कोई डाकुमेंट हो, कोई वीडियो हो, या कुछ भी, कोई भी ऐसा MP3 फाइल, किसी भी डेटा का उसका बैक अप और उसका रेगुलर बैक अप होना बहुत जोड़ी है बैक अप के लिए तो आप बहुत सारे सोर्स को यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अपने सिस्टम से एक बोर रिस्टोर किया है, या उसकी विंडो चेंज करेंगे हैं, तो कई बार डेटा हमारा लॉस हो जाता है, डेटा डिलीट हो जाता है या हो सकता है कि कभी गलती से ही हमने डेटा डिलीट कर दिया हो, या रिसाइकल बिन से भी वो डेटा चला गया हो, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, दोस्तों अमोमन जो भी नेट पे आपको सौफ्ट्वेर्स मिलेंगे डेटा बैक अप के लिए या खोए हुए डेटा के र डेटा को अब ये श्टोर कर सकते हैं, तो इसको जानने के लिए चलिए चलते हैं हमारे से तरफ नमस्कार दोस्तों मैं हूं नितिष और आप देखने ओवियन आपना ह precisamente टेकनिकल नित्रा चलिए चलते हैं तो दोस्तों आप यह देख रहे हैं जैसा कि मैं अपने PC पे आ गया हूं और यहां मैंने अपने ब्लॉग पे पोस्ट भी डाल रखी है जैसा कि आपको मैं दिखा दूँ यह है डाटा रिकवर करने के टॉप फाइब फ्री सॉप्टवेर्स तो इसमें जो सबसे पहला सॉप् रिकुबा एक फ्री डाटा रिकवरी सॉप्टवेर है जो इस्टॉल करने के बाद पॉर्टेवल वर्जन में अबलेवल है यह हार्ड ड्राइब यस्वी ड्राइब मेमोरी कार्ड और आइपोड से एंपी थ्री से एंपी थ्री प्लेयर से भी गलती से डिलीट हुए डाट दिए डिपोर कर सकता है और इस इसका इंटरफेस पीजाण से बहुत लिजी है आप दूब कर सकते हैं दूशरा आता है is as free data recovery wizard दोस्तों ये भी बहुत अच्छा है ये data recover करने का सबसे अच्छा software है ये software data recover करता है अगर आपका data format और delete कर दिया गया है ये partition कर दिया गया या partition कर दिया गया original file names और storage paths में से भी तो इस software में benefit ये है कि ये recycle bin से भी जो file delete कर दी गई है उसको भी दुबार से recover किया जा सकता है इस software के थो से तो इसका link मैंने आप मेरे post पहाएंगे तो इसका भी यहां से आपको link मिल जाएगा और आप चलते हैं तीसरे software parted magic दूस्तों parted magic एक live cd या usb linux software है जो partition hard drives और rescue drive partition के problems या error के garden lost हुए data को बचाने के लिए बनाया गया है इसलिए इसका नाम parted magic है तो आप इसको देख सकते हैं जैसा कि और ये CPU या flash drive से boot करके software या नए OS के installation के बिना gparted और parted tools पर काम करता है तो आप चाहें तो इसको भी download कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया टूल है और उसके बाद मैं आपको दिखा दूँ चलते हैं हमारे next software के तरफ जिसका नाम है PC inspector दूसको PC inspector भी बहुत बढ़िया है PC inspector के बारे मैं आपको बता दूँ PC inspector Equisist data recovery software है जो के विडियो audio और images पर आधारित files को ही recover कर सकता है कवर किये गए files को यह recover कर सकता है इस software की सबसे अची सुब्धा यह है कि यह header entry के बिना real time और date stamp के साथ file को recover कर सकता है तो आप चाहें तो PC inspector का भी यूज़ कर सकते हैं और आप चलते हैं हमारे next जो है फोटो रेक फोटो रेक जैसे आपको नाम से पता लग रहा होगा फोटो यानि यह image files की आपको recover करने के लिए बहुत ही बढ़ियां software है और आप अगर आपके यह PC से अगर किसी भी तरह का image file यह MP3 file को भी recover करने के लिए सक्षम है तो आप अपनी सुभधानुसार यह देख लें कि आपका जो software है कौन से कौन सा software आपके लिए ज़्यादा benefit देगा तो आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं तो और दोस्तों मैं अपने पूश्ट की यह link मैं अपने description box में देदूँगा जहांसे इस पांचो software के बारे में आपको और डीटेल से जानकारी में जाएगी और साथ ही मेंने सबके links भी दे हुए हैं तो आप टेकनिकल मित्रा की ब्लॉक पे भी आकर यहां से उस software को download कर सकते हैं Thank you दोस्तों और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसको सस्क्राइब कर लेंगे और notification on करने के लिए इस bell icon को प्रेश कर लेंगे ताकि आपके पास हमारी वीडियो पहुंचते रहें और आपको ऐसे ही tech news और tech tricks की जानकारी मिलते रहें Thank you दोस्तों